चूरू जिले के सरदार शहर सीट पर हो रहे उपचुनाव के प्रचार के अंतिम दिन सीकर में हुई गैंगवॉर की घटना ने Gehlot सरकार पर फिर सवाल खड़े कर दिए हैं। बिगड़ती कानून व्यवस्था को लेकर लगातार बीजेपी Gehlot सरकार पर सवाल खड़े कर रही है। उपनेता प्रतिपक्ष Rajendra Rathore ने Gehlot सरकार पर निशाना साधा है। Rajendra Rathore ने ट्वीट करके कहा कि सीकर में कुख्यात gangster raju theth की गैंगवॉर में हत्या राज्य की कानून व्यवस्था पर सवालिया निशान है। जब पुलिस अपराधियों पर नकेल नहीं कसेगी तो अपराधी एक दूसरे के खिलाफ बेखौफ होकर ऐसे ही खुलेआम गैंगवॉर की घटना को अंजाम देंगे, जिससे राज्य और ज्यादा असुरक्षित बनेगा। आज शेखावाटी क्षेत्र अपराधियों की शरणस्थली बन गया है, जहां गैंगस्टर सरेआम हत्याएं कर उसका सोशल मीडिया पर कबूलनामा कर पुलिस तंत्र को खुलेआम चुनौती दे रहे हैं। पुलिस का इकबाल अपराधियों के आगे नमस्तक हो गया है और पुलिस प्रशासन बेबस नजर आ रहा है। एक और प्रदेश में सरेआम गोलियां चल रही हैं, हत्याएं हो रही हैं, गैंगवॉर हो रही है, व्यापारियों से रंगदारी मांगी जा रही है, आमजन दहशतगर्दी के साए में जीने को मजबूर है। वहीं दूसरी ओर सरकार जनता की सुरक्षा को अपराधियों के भरोसे छोड़कर राहुल गांधी व भारत जोड़ो यात्रा की खिदमत में लगी है।
नो डाउट मुझे भी पता चला अभी अभी जस्ट मुझे किसी ने बताया कि कोई वहाँ पे फायरिंग हुई और उसमें एक व्यक्ति की डेथ हो गई। ये तय बात है कि कानून का राज कायम रहना चाहिए और ये जो गैंगवार है इसमें यदि किसी की भी डेथ होती है, कौन मारता है, किसी को छोड़ेंगे नहीं। अभी जयपुर में पिछली बार दो तीन जगह जो भी हुए सब जगह वो गिरफ्तारियां हुई। सख्त से सख्त कार्रवाई करना और लोगों को जेल भेजना, ये तय बात है। मैं लोगों से अपील करूंगा, आपराधिक रास्ते पर कोई भी जाने की कोशिश नहीं करे। आपराधिक रास्ते में किसी का भी भला नहीं है। ये जिस तरह से गैंगवार मैंने देखा, अधिकतर स्टेट में नया काम डेवलप हुआ है कि वर्चस्व के लिए एक दूसरे की हत्याएं हो रही है। जो माहौल आ रहा है ये माहौल रुकना चाहिए। इसको रोकने के लिए जितनी सख्त कार्रवाई पुलिस कर सकती है वो आदेश सरकार ने दिए हैं। हमारी पुलिस एक्टिव है, कोई भी मुलजिम बचेगा नहीं, सबको गिरफ्तार किया जाएगा और कानून उनके लिए सख्त से सख्त कार्रवाई।